Next level.
नमस्ते मोहदेव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। बात करते हैं हमारे Workspace की। ये जो खाली ग्रे एरिया है ये है मेरा Workspace और यहीं पर सारे गाने की अरेंजमेंट होगी। यहीं पर मेरी किक, मेरी स्नेयर यानी कि मेरे ड्रम्स, मेरी बेस लाइन, मेरी melody, chord progression, vocal recording, हम ये सारी चीज़ें इसी एरिया के अंदर करने वाले हैं। अब अगर यहाँ पर हम देखें तो ये मेरी टाइमलाइन है जो यहाँ पर आप देखेंगे कि रूलर की तरह बनी हुई है और इसको हम रूलर भी बोल सकते हैं, राइट। ये मेरी टाइमलाइन है, हम कहीं भी काम कर रहे हों, कहीं भी मुझे कोई ऑडियो सैंपल सेट करना हो तो मैं यहाँ पर कर सकता हूँ। इसको हम यहाँ अगर जाते हैं राइट में तो मैं एक्स डायरेक्शन में इस तरह से जूम कर सकता हूँ, कम या ज़्यादा, और यहाँ पर वाई डायरेक्शन में कम या ज़्यादा। अगर आप इस खाली एरिया पे डबल क्लिक करेंगे तो देखिए उसकी सेम कॉपी जो भी हमने ऊपर ले रखा था वो यहाँ बन गई। और आप डबल क्लिक करते जाएंगे, ट्रैक्स बनते जाएंगे, double click, double click, right. और ये देखिए यहाँ पकड़ेंगे तो इस तरह से आप जूम करते जाएंगे। दूसरी चीज़, अगर आप शिफ्ट प्रेस करते हैं अपने कीबोर्ड के ऊपर, उसको प्रेस करके अगर आप अपने माउस के स्क्रॉल व्हील को मूव करेंगे तो इस तरह से आप पूरे Workspace पे टाइमलाइन के साथ आगे या पीछे मूव कर सकते हैं। दूसरा, आपका जो माउस है उसका जो स्क्रॉल व्हील है, अगर आप उसे प्रेस करते हैं तो भी आप इस तरह से आगे या पीछे कर सकेंगे, बहुत ही आसान। अगर आपने कोई भी ट्रैक डिलीट करना हो, बहुत ही आसान है, किसी को भी सिलेक्ट कीजिए। मैं यहाँ गया, सिलेक्ट हुआ, कीबोर्ड के ऊपर डिलीट का बटन प्रेस किया, डिलीट, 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 कितना ही आसान। और ये लास्ट वाला अगर फिर से डिलीट किया तो हम वापस बैक साइड पे चले जाएंगे जहां से हमने सॉफ्टवेयर स्टार्ट किया था कि आपको सॉफ्टवेयर चाहिए या ऑडियो। चलिए इस बार हम ऑडियो ले लेते हैं। मैंने क्लिक किया, क्रिएट, और अब यहां पर मेरे पास ऑडियो आ गई है। बहुत ही आसान, मैं डबल क्लिक करता रहूंगा और अब मेरे पास ऑडियो बनती जाएगी। मैं डिलीट करता जाऊंगा सिलेक्ट करके और वो डिलीट होता जाएगा। मैं यहां गया, क्रिएट किया, मेरे सामने अब ये आ गया है। अगर इस तरह का टाइपिंग कीबोर्ड आपका नहीं भी आता कोई बात नहीं, हम आने वाले लेक्चर्स में इसकी बात करने वाले हैं। मैं इसे कैंसिल कर देता हूं। यहां पर जो नंबर दिए गए हैं वन टू थ्री फोर, इनको बार्स कहा जाता है। एक से दो, यहां मैं क्लिक करता हूं, ये एक येलो कलर का आपको यहां पर दिख गया है, ये एक बार है, मेरे साइकिल की रेंज है। कुछ भी मैं यहां पर प्ले करूंगा वो लूप होती रहेगी।
एक बार के अंदर वन टू थ्री फोर, जैसा कि मेट्रोनोम ऑन होने पे आप सुन भी पा रहे हैं, ये वन टू थ्री फोर ये है मेरी बीट्स। ये मैंने दो बार सिलेक्ट कर लिए, एक से दो, दो से तीन, ये मेरे दो बार हैं, राइट। तीसरा बार, चौथा बार एंड सो ऑन। और एक बार के अंदर मेरी चार बीट्स होती हैं। ये किस तरह से फोर बाय फोर मेरा टाइम सिग्नेचर है, इस वजह से। अब ये टाइम सिग्नेचर क्या चीज़ है, ये थोड़ी एडवांस चीज़ है, हम आगे जाके देखने वाले हैं। अगर आप बार्स के हिसाब से नहीं करना चाहते, यहाँ जाएंगे रिकॉर्ड, इस पर क्लिक करेंगे और म्यूजिकल ग्रिड को ऑफ कर देंगे। अब ये देखिए आपकी जो टाइमलाइन है वो टाइम के हिसाब से बन चुकी है, लेकिन ऑब्वियसली हम इस हिसाब से नहीं करेंगे। जो म्यूजिक इंडस्ट्री में, म्यूजिक प्रोडक्शन की इंडस्ट्री में जो स्टैंडर्ड है वो ऑब्वियसली बीट्स और बार होते हैं। मैं वापस यहाँ जाऊंगा और म्यूजिकल ग्रिड ऑन कर दूंगा। अब जैसे यहाँ पर मैंने एक इंस्ट्रूमेंट सेलेक्ट कर रखा है पियानो, मैं इसको चेंज भी कर सकता हूँ जैसा कि मैंने पिछले लेक्चर में आपको बताया था। लेकिन अगला आप कोई और इंस्ट्रूमेंट या कोई ऑडियो क्लिप लेना चाहते हैं तो क्या करेंगे, यहाँ पर प्लस का एक निशान है, राइट, इस आइकन पे क्लिक किया, वो न्यू ट्रैक है। आप सॉफ्टवेयर लेना चाहें कोई भी इंस्ट्रूमेंट यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने क्रिएट ओके किया और आप देख सकते हैं मेरा अलग से ट्रैक बन गया है और वो एक अलग इंस्ट्रूमेंट है। मैं फिर से मैंने प्लस पे क्लिक किया, न्यू ट्रैक, और इस बार मैंने लिया एक ऑडियो, मैंने क्रिएट किया और यहाँ पर मेरे पास एक ऑडियो का ट्रैक आ गया है जो मैं ऑब्वियसली रिकॉर्डिंग भी कर सकता हूँ अपने वोकल्स या गिटार, जो कि हम रिकॉर्डिंग वाले लेक्चर के अंदर देखेंगे। अब इस Workspace के ऊपर काम किस तरह से होता है, चलते हैं अगले लेक्चर में। तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Dev next level.